द्वी घात समीकरण को हल करने के तरीके अब तक हमने देखा कि वर्ग समीकरण कैसे बनते हैं अब हम उनके हल करने के तरीके पर चर्चा करेंगे X की घात 2, रिण 7X बराबर 0 एक वर्ग समीकरण है क्या हम यहां X का मान पता कर सकते हैं चूंकि X की खाद 2 रिण 7 X बराबर 0 है या जब हम दोनों पदों से X उभाईनिश निकालेंगे तो X X रिण कुष्टक में हम लिखेंगे X रिण 7 बराबर 0 या X बराबर 0 या X रिण 7 बराबर 0 तब X बराबर 0 या X बराबर 7 चूंकि X के मान समीकरण को संतुष्ट करते हैं या इस समीकरण X की खाद 2 रिण 7 X बराबर 0 के हल होगे X बराबर 0 और X बराबर 7 इस समीकरण के हल होगे इसी प्रकार कहीं हम दूसरा धरन देखते हैं इस प्रकार इसी प्रकार कहीं हम दूसरा धरन लेते हैं X धन 1 X रिण 2 बराबर 0 को हल करके देखते हैं यहां पर हम X धन 1 बराबर 0 लेते हैं या X रिण 2 बराबर 0 जब हम धन 1 का पक्षांतर करेंगे इसी लिए X का मान रिण 1 हो जाएंगा या रिण 2 का जब हम पक्षांतर करेंगे तो X का मान 2 हो जाएंगा चुकि X के मान समीकरण को संतुष्ट करते हैं अताहा X बराबर रिण 1 बराबर 2 समीकरण X धन 1 कुष्टक में और दूसरे कुष्टक में X रिण 2 गुणा X धन 1 कुष्टक में गुणा X रिण 2 कुष्टक में बराबर 0 के मूल होगे मूल होगे करके देखें इन समीकरणों के हल ग्यात कीजिए पहला X का वर्ग रिण 11 एक्स बराबर 0 दूसरा X रिण 1 पूरे का वर्ग बराबर 0 तीसरा X धन 3 पूरे का वर्ग बराबर 0 चौथा कुष्टक में X रिण 2 गुणित कुष्टक में X धन 3 बराबर 0 पांचवा एक्स गुनित कोश्टक में एक्सरीन एक बराबर शुन्य